हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं Jagdish और आज की इस video में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि आप किसी भी gadi ke number se आप उसके ऑनर का, उसके मालिक का नाम कैसे पता कर सकते हैं, वह वो गाड़ी कितनी पुरानी है, एक्टिव है या डीएक्टिव है, या फिर उसके नाम पर कितने चालान हैं और ये गाड़ी कितने मॉडल है, वो सारी चीज़ आप गाड़ी के ही number से पता कर सकते हैं। सो आज की इस video में ये प्रोसेस बताने वाला हूँ, तो चलिए बिना देरी करते हुए video को स्टार्ट करते हैं।
तो जैसे कि friends मैं अपने mobile की इंटर स्क्रीन पर आ चुका हूं, तो इसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से R T O vehicle information application है वो डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने ये एप्लीकेशन ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो इस एप्लीकेशन को मैं ओपन कर लेता हूं। तो ओपन करने के बाद देखेंगे यहाँ काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ दिया हुआ है, लेकिन व्हीकल की डिटेल जानने के लिए आपका उस गाड़ी का जो number है वो लेना है और आर सी डिटेल के ऑप्शन पर आपको टैप करना है। टैप करने के बाद अगर आपके पास number है तो डायरेक्ट number डालेंगे, या फिर इस पर कैमरे पर टैप करके उसकी फ़ोटो भी डायरेक्ट टैप कर सकते हैं। तो मेरे पास गा-, गाड़ी का जो number है तो मैं number को डाल देता हूँ। तो गाड़ी का number मैंने फिल कर दिया है। इसके बाद सर्च पर टैप करेंगे। सर्च पर टैप करते ही आपको दो सेकंड का ऐड मिलेगा, इसको हम स्किप कर देते हैं। तो स्किप करने के बाद देखेंगे कि गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। गाड़ी किसके नाम है वो दिखाया गया है। इसके बाद यहाँ नो अवेलेबल लिखा है, इसका मतलब यह है कि गाड़ी जिसने बाई की थी अभी उस पर उपलब्ध नहीं है, मतलब गाड़ी को अभी और कोई चला रहा है। गाड़ी का इंश्योरेंस भी अभी एक्सपायर हो चुका है, इंश्योरेंस की डिटेल देख सकते हैं। इसके बाद नीचे जाएंगे तो गाड़ी की ये सारी रिपोर्ट दे सकते हैं। ownership details में जाएंगे तो किसके नाम से ownership है, ownership serial number यहाँ नहीं दिया गया है, और ये गाड़ी किस प्रकार से ली गई थी, फाइनेंस, तो यहाँ ऑन कैश लिखा है, यानी कैसे डायरेक्ट गाड़ी ली गई थी। अधिक जानकारी के लिए आप इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट डिटेल्स पर टैप करेंगे तो यहाँ देखेंगे कि गाड़ी कब खरीदी गई थी और इसका जो है टाइमिंग क्या है, ड्यूरेशन क्या है। तेरह ईयर और दस मंथ व आठ दिन की ये इस गाड़ी का ड्यूरेशन है, यानी तब, तब तक की गाड़ी जो है वो वैलिड रहेगी, इसके बाद एक्सपायर हो जाएगी। अदर इन्फॉर्मेशन पे जाकर आप गाड़ी के स्टेटस देख सकते हैं, जैसे कि अभी गाड़ी एक्टिव है यानी चल रही है। और आप देखेंगे फ्यूल टाइप में पेट्रोल्स का अभी फ्यूल इसमें यूज़ होता है। और ऊपर जाएंगे तो चेक चालान पे जाएंगे, यहाँ से इस पर टैप करते ही आप इस गाड़ी के चालान को भी देख पाएंगे। तो देखिएगा ये चालान की डिटेल दिखाया गया है कि अमाउंट कितने का जो चालान कटा है, एक हज़ार रुपये का चालान कटा है, किस डेट को कटा है और किसके द्वारा ये काटा गया है, सारी चीज़ दिखाया गया है। साथ ही यहाँ चालान का स्टेटस है वो पेंडिंग है, यानी अब अभी आपने जो है चालान का शायद पेमेंट कर दिया है लेकिन अभी इसमें सक्सेसफुल नहीं है। और प्रिंट चालान पर टैप करके इसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं। सो इस प्रकार से आप जो है किसी भी गाड़ी के डिटेल का number डाल के उसकी सारी डिटेल पा सकते हैं। I hope आपको video काफ़ी पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई तो लाइक करो, शेयर करो। अगर कोई मन में कन्फ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो।